PG welcome see you in PG Point. So first of all tell me how are you? Yes, hope so you are fine and doing well. ठीक है, सो जैसे मैंने आपसे कल बोला था कि आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और इस टॉपिक के अंतर्गत आप क्या पढ़ेंगे, सार्वभौमिक एवं समावेशी शिक्षक में शिक्षक की भूमिका, यानी कि role of teacher in universal and inclusive education. ठीक, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी रहने वाला है और यदि शिक्षक के दृष्टिकोण से देखा जाए तो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है मेरे प्यारे सर और मैम। ठीक, आइए देन जानते हैं कि क्या पढ़ना है इसमें। थोड़ा सा मे बी टॉपिक लंबा है बट बहुत इंटरेस्टिंग है, तो बहुत अच्छे से पढ़िएगा। ठीक है, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। यदि आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ना है, वहाँ पे पीडीएफ भेज दी जाती है क्लास के एंड में, यानी कि एक रात्रि आठ बजे तक पीडीएफ भेज दी जाती है। ठीक है, सो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, या आप PG Point सर्च कर लीजिएगा। ठीक, सो आइए देखते हैं कि क्या है। विद्यालय कार्य व्यवस्था को पूर्ण करने के लिए तीन महत्वपूर्ण आधारों की आवश्यकता होती है। देखो, जो विद्यालय होता है वो किन तीन चीजों से मिलकर के बना होता है? सबसे पहले तो टीचर, उसके बाद में स्टूडेंट्स, और फिर आपका जो क्या क्यूरिकुलम यानी पाठ्यचर्या। यहाँ पर अब हम शिक्षक कौन है इसे स्पष्ट करेंगे, यानी कि शिक्षक कौन होता है, शिक्षक का क्या रोल होता है, शिक्षक के जीवन में क्या बच्चों के लिए जो है जिम्मेदारी होती है शिक्षकों की। सो ये सब चीज़ें आपको आज के चैप्टर में पढ़नी। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ये नहीं सोच के पढ़िएगा कि आपके पेपर में आ रहा है, ये सोच के पढ़िएगा कि जब आप शिक्षक हैं, ये शिक्षक आगे जा करके किसी स्कूल में जब आप ज्वाइनिंग लेंगे तब आपके क्या कर्तव्य होंगे, चीज़ों को कैसे मैनेज करना होगा, वो सब आपको आज के इस टॉपिक में पढ़ाया जाएगा। So it's my humble request to you all कि सेशन के एंड तक बने रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आज बच्चों को शेयर भी कर दीजिए आप लोग। अब देखो, शिक्षार्थी और पाठ्यचर्या एक ही गाड़ी के दो चक्के हैं, जबकि शिक्षक उन चक्कों की वह धुरी है जिनके बिना गाड़ी की कोई अस्तित्व ही नहीं होता। कहने का तात्पर्य ये है कि ये देखिए, ये एक गाड़ी हो गई, गाड़ी के दो पहिए हो गए, है ना, एक शिक्षार्थी हो गए तो एक क्या हो गए, पाठ्यचर्या होगा। लेकिन इनके बीच जब तक बॉन्डिंग नहीं होगी तब तक चीजें मैनेज कैसे होंगी। ठीक, तो ये जो बॉन्डिंग है ये बहुत जरूरी है। ठीक, अब देखो, कठोरी आयोग सॉरी कोठारी आयोग ने लिखा, क्या लिखा कि शिक्षा के गुण तथा राष्ट्रीय विकास में शिक्षा की देन को प्रभावित करने वाले विभिन्न तत्वों में शिक्षक की योग्यता, क्षमता, चरित्र की शुद्धता निसंदेह अत्यंत महत्वपूर्ण है। यानी कि जो शिक्षक है, अच्छा आप बताइए गवर्नमेंट क्यों इतने एग्जाम लेती है, या जब भी आप कभी किसी स्कूल में इंटरव्यू या ज्वाइनिंग लेते हैं, चाहे प्राइवेट ही हो, तो आपका वहाँ पे क्या होगा, पहले एक रिटन टेस्ट होता है, ठीक, फिर वो देखते हैं इंटरव्यू होगा आपका, फिर उसके बाद में कहीं जा करके आपको तीन दिन का ट्रायल या तीन दिन का डेमो जिसको बोलते हैं, दो जा करके किसी भी, चाहे जहाँ ज्वाइनिंग लो, अब आपका यही रूल है। जब तीन दिन का डेमो देंगे, फिर बच्चों से पूछा जाएगा, जो मैनेजर वगैरह होते हैं वो बच्चों से पूछते हैं कि मैम या सर आपको कैसे लगे, तब बच्चे बताते हैं कि हाँ बहुत अच्छा पढ़ाया या पहले वाली मैम के जैसे नहीं है सर, सर ये चीज़ समझा ही नहीं पाए हमने उनसे ये क्वेश्चन किया, तो ये सब चीज़ें होती हैं।
तो कहने का तात्पर्य ये है कि जब तक एक योग्यता, शिक्षक के अंदर एक योग्यता, क्षमता, चरित्र की शुद्धता और निसंदेह मतलब अर्थात ये सब चीजें जब तक नहीं होंगी तो फिर वो एक योग्य शिक्षक नहीं कहलाएगा। क्योंकि देखो एक बात बताओ, बच्चे जो होते हैं नन्हे मुन्ने, ये जो आप देख रहे हैं, ये बच्चे जो होते हैं ये क्या है, ये देश का भविष्य है, ठीक है। और इस देश के भविष्य को ही आप, ये आपको इनको, इनका निर्माण करना है, यानी एक शिक्षक को निर्माण करना है। तो इन इनडायरेक्टली वे में यदि बात की जाए, अप्रत्यक्ष रूप से बात की जाए, तो शिक्षक ही देश का भविष्य है। कैसे कि शिक्षक किसको पढ़ाएगा, बच्चों को पढ़ाएगा, और बच्चे क्या हैं, बच्चे देश का भविष्य हैं, ठीक है। तो जब आप देश के भविष्य की रचना करने जा रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि आपकी योग्यता, आपकी क्षमता, आपके चरित्र की शुद्धता, ये सब चीजें मायने रखती हैं, ठीक है। अब क्या है कि देखो, शिक्षक वह माध्यम है जिसके द्वारा समाज की एक पीढ़ी अपने द्वारा अर्जित ज्ञान को अगली पीढ़ी में स्थानांतरित करती है। मतलब जो आज हम लोग सीख रहे हैं वो आने वाली पीढ़ी को भी सिखाएँगे। मानव सभ्यता की रचना, रक्षा करने का दायित्व भी इसी के ऊपर है। वह अपने छात्रों का मार्गदर्शन ही नहीं करता, बल्कि उसके माध्यम से राष्ट्र के भविष्य को दिशा भी प्रदान करता है। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की प्रत्येक कार्य योजना का निर्धारक शिक्षक ही है। देखो, आधुनिक शिक्षा प्रणाली के प्रत्येक कार्य योजना का निर्धारक कौन है आपका, तो टीचर ही है। टैगोर ने भी कहा है, क्या कहा है आपके रवींद्र, माननीय रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कहा है कि एक शिक्षक, देखो एक शिक्षक तब तक वास्तविक अर्थों में शिक्षा नहीं दे सकता जब तक वह स्वयं ना सीखता रहे। जो दीपक अपनी लौ को प्रज्वलित नहीं कर सकता वह दूसरे दीपक को प्रकाशित कैसे कर सकता है। यह बात भाषा शिक्षक पर पूर्णतः लागू होती है। यदि वह अपने व्यवसाय से प्रेम नहीं करता तो वह कभी भी सफल नहीं हो सकता। जिस अध्यापक को अपने कार्य के प्रति लगन है वह रुकावटों एवं विरोधी स्थितियों में भी चमक उठेगा। बात कहने की तात्पर्य ये है कि एक एग्जाम्पल ले लो, जैसे मैं आपको यहाँ पढ़ा रही हूँ, हम्म, अगर आप लाइक नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर दस बच्चे सोचो, दस बच्चे क्लास को डिसलाइक कर दें आकर के, है ना, रोज केवल डिसलाइक मिले मुझे, तो ये क्या है, ये मेरे लिए तो विरोधी चीजें हो गई ना। ये मेरे जीवन में तो देखो कमेंट्स बहुत अच्छे अच्छे कर दें, कुछ बच्चे हैं जो इस कक्षा में वो कमेंट्स केवल बहुत अच्छे अच्छे कर दें, है ना, उनको क्लास बड़ी अच्छी लग रही, लेकिन वो क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं। तो कमेंट्स के माध्यम से पता चल रहा है कि हाँ क्लास अच्छी हो रही है तभी तो आप लोग पढ़ रहे हैं। लेकिन दस बच्चे ऐसे आ गए कक्षा में जो उनका काम ही है केवल क्या कि रोज डिसलाइक करके चले जाना। अब क्या हुआ, अब जो नया बच्चा आया उसने देखा कि यार डिसलाइक भी है और कमेंट भी, भी अच्छे हैं, तो कहने का मतलब है ये जो डिसलाइक्स आ रहे हैं ये क्या है, कार्य में रुकावटी, रुकावट है और विरोध है हमारे लिए। लेकिन इन्हीं विरोधी परिस्थितियों में अगर कोई चमक उठता है, मान लीजिए अगर तब भी इन सब चीज़ों का सामना करने के बाद भी आपकी रोज क्लासेस हों, रोज पीडीएफ मिले, तो इट मीन्स कि समझ लेना कि कहीं ना कहीं क्या है, काम अल्टीमेट तरीके से हो रहा है। बात समझ में आई? अब देखो जरा, एक आदर्श शिक्षक के गुण क्या होते हैं? इनमें से यदि आपके अंदर किसी गुण की कमी है तो क्या आप आइडियल टीचर हैं? इस बात पे आज आपको एक प्रश्न करना होगा, अपने आप से प्रश्न करना होगा। और यदि आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं अभी कमी है तो अभी आपके पास क्या है, समय है, अभी आप बीएड कर रहे हैं, ठीक है, तो अभी भी आप उन चीजों को क्या कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं। और जीवन में मैं आपको बता दूं, सीखना सबसे अल्टीमेट काम होता है। आप चाहे टीचर हो जाएं, चाहे आप बूढ़े हो, चाहे बच्चे हो, जीवन भर एक स्टूडेंट अपने अंदर का जरूर जिंदा रखिएगा, क्योंकि जब तक आप सीखते रहेंगे ना तब तक आप कुछ न्यू न्यू करते रहेंगे, अपने जीवन में कुछ अल्टीमेट करते रहेंगे। सो आइए सबसे पहले बात करते हैं किसकी, तो सामाजिकता। एक आदर्श शिक्षक के अंदर सामाजिकता जैसे गुण होने चाहिए। कैसे? समाज के प्रति उत्तरदायित्व जैसा हो उसका क्या नेचर, मतलब जो शिक्षक होता है ना, जो टीचर होता है, उसको कैसा होना चाहिए, मिलनसार होना चाहिए, गणतंत्रवादी होना चाहिए, सहयोगी होना चाहिए, उपकारी होना चाहिए, वह सामाजिक कार्यों में उत्साहपूर्वक भाग ले सके, वह समाज की सेवा करने में हमेशा तत्पर रहे और अगर जरूरत पड़े तो समाज के नेतृत्व भी कर सके। ऐसे शिक्षक ही सफल, लोकप्रिय, उपयोगी व प्रभावशाली होते हैं। अब पता चले कहन क्या होता है, पता चले एक टीचर्स हैं, ठीक है, स्पीच देनी है, अरे सर हम नहीं, अरे जैसे मॉर्निंग टाइम पे टीचर्स को यदि स्पीच देनी है, अरे कुछ लोग पता चले शर्मा रहे हैं क्या, अरे सर आज कल अभी हमने बोला था सर, आज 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 जो है रिचा मैम बोलेंगी, है ना। जैसे अब मान लो कोई किसी सर को बुलाया गया कि आकाश सर आइए सर, आप आमंत्रित करना चाहेंगे, अरे सर क्या ही बोले, अभी कल बोले थे सर, आज पांडे सर को बुला लीजिए, आज पांडे सर कुछ नया सिखाएंगे बच्चों को। तो ये नहीं होना चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए? मैंने कहा ये नहीं होना चाहिए आपके अंदर। अगर एक बार आपसे कहा गया कि आइए आइए रिचा मैम, आइए बच्चों के समक्ष कुछ चार पंक्तियां, चाहे आप उनको एक थॉट सुना दो कि बच्चों never lets yourself free, कभी आप अपने आप को खाली मत रहने दो। जीवन में अगर खाली रहोगे ना तो फालतू की चीजें दिमाग में आएंगी जिनका कोई मीनिंग नहीं है। That's why अपने आप को बिजी रखो। अब बिजी का मतलब ये नहीं है कि आप गेम खेल रहे हो और यूट्यूब पे स्क्रॉलिंग कर रहे हो, इंस्टा पे रील्स देख रहे हो। आपको अपने आप को बिजी रखने का तात्पर्य ये है कि आप अच्छी बुक्स पढ़िए, आप कुछ नहीं तो हिस्ट्री पढ़िए भाई, अगर वो भी नहीं पढ़ने का मन है तो कुछ कोई स्टोरी सुन लीजिए, किसी बहुत बड़े जो आपके साइंटिस्ट हैं या आपके जो साइकोलॉजिस्ट हैं उनके कुछ किस्से सुन लीजिए। इस यूट्यूब पे बहुत कुछ है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि एक आदर्श शिक्षक के अंदर कैसे गुण होने चाहिए। अभी मैंने बताया ना, मिलनसार करते, ये नहीं कि कोई आया अरे ठीक है कह दो मैम नहीं है, कह दो मैम या सर नहीं है, सर बाद से बाद में मिलेंगे, जबकि आप बैठे अपने ही केबिन में हो, अपने ही ऑफिस में हो, और आपने पेरेंट्स मिलने आए, आपने क्या कहलवा दिया कि बोल दीजिए सर आज आए नहीं है या सर बिजी है। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, मिलनसार होना चाहिए आपका नेचर। सेकंड पॉइंट, धैर्य व सहनशीलता होनी चाहिए। यदि आप धैर्यवान होंगे तभी तो आप बच्चों के अंदर धैर्य पूर्वक जैसी चीज़ें सिखा पाएंगे। कहने का तात्पर्य ये है कि चाहे जितनी भी परिस्थितियों में आपके जो है बहुत ज़्यादा कठिनाई आ जाए या चाहे जितना भी पता चले आपको दस दिन का जो है लीव लेना पड़ गया कॉलेज से या स्कूल से, ठीक है, आपने लीव लिया, आपका सिलेबस पीछे हो गया भाई और टीचर्स की अपेक्षा। अब बच्चे तो भाई जब बच्चों का सिलेबस नहीं कंप्लीट होता है तो सीधी सी बात है बच्चों के अंदर निगेटिविटी आएगी। तो आप उस कंडीशन में कैसे चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, इन्हीं सब चीज़ों के लिए क्या चाहिए, धैर्य चाहिए जीवन में, सहनशीलता चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखो व्यावसायिक दक्षता होनी चाहिए। कैसा, अब व्यावसायिक दक्षता का क्या मतलब है कि आदर्श व उत्तम शिक्षक में व्यावसायिक दक्षता का होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि व्यावसायिक रूप से दक्ष होने पर वह अपने विषय का प्रभावशाली ढंग से छात्रों तक पहुंचा सकता है। प्रशिक्षण द्वारा शिक्षण में व्यावसायिक दक्षता, आत्मविश्वास, विभिन्न विधियों को व्यवहार में लाने की क्षमता का प्रादुर्भाव होता है। इससे शिक्षण के विभिन्न क्षेत्रों का ज्ञान भी सहजतापूर्वक हो जाता है। ठीक, अब देखो जरा अध्ययनशीलता से क्या तात्पर्य है कि निरंतर अध्ययनशील बने रहना शिक्षक के उत्तम व आदर्श होने के लिए आवश्यक है। मैंने क्या कहा अभी आपसे कि आपका जो नेचर है वो कैसा होना चाहिए, हमेशा आप अपने अंदर का एक बच्चा यानी एक बालक, एक स्टूडेंट जरूर जिंदा रखिए। क्यों? क्योंकि वही तो है आपका नेचर। आप भले शिक्षक बन जाएं, आप भले जीवन में बहुत सफल हो जाएं, बहुत बड़ी ऊंचाइयों को छू लें, लेकिन ये जो आपकी लर्निंग स्किल है, शिक्षा लेने की स्किल है, ये कभी नहीं खत्म होनी चाहिए। शिक्षक को अपने विषय की समझ गहरी व गूढ़ होती जाए अगर वो निरंतर अध्ययन करते रहेंगे तो, है ना। तो ये किसके लिए लाभकारी होगी, जो छात्र होंगे उनके लिए लाभकारी होगी। फिर असांप्रदायिकता और जाति निरपेक्षता, यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए उनके अंदर कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जैसी चीज़ें कि अगर हम जो है जनरल कैटेगरी के हैं तो हम जनरल कैटेगरी के बच्चों को सपोर्ट करेंगे, या अगर मेरे नाम के आगे मान लीजिए गुप्ता लगा है तो जो स्टूडेंट क्लास में जिनके सरनेम में गुप्ता होगा मैं उनको ज़्यादा मार्क्स दे दूँ, या मैं उनके साथ मान लीजिए टेस्ट हुआ तो मैं उनको मार नहीं रही हूँ, उनको डांट नहीं रही हूँ, उनको कॉपी चेक कर रही हूँ तो उनको गुड दे रही हूँ, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए एक शिक्षक के अंदर। ठीक है, जाति निरपेक्षता नहीं होनी चाहिए। फिर देखो मौलिकता की यदि बात करें तो शिक्षक में अपनी बात का मौलिक ढंग से रखने का मौलिक विचार देने की क्षमता होनी चाहिए। ऐसा करने से शिक्षक सदैव नवीनतम आकर्षण का केंद्र बना रहता है। विनोद प्रियता, अर्थात विनोद प्रिय शिक्षक व छात्रों व सहयोगियों के मध्य सदा स्वागत होता है। विनोदी स्वभाव होने पर शिक्षक अपने अध्ययन को रोचक व छात्रों से अभिप्रेरित कर सकता है। यानी ये नहीं कि बच्चा अरे पता चले क्या हुआ पीरियड लगा, अरे प्रियांजलि मैम का पीरियड है, मतलब पहले ही बच्चे के अंदर दहशत आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कैसा होना चाहिए अब कि बच्चा जब सेकंड पीरियड में अपनी पढ़ाई कर रहा हो तो उसको बस ये इंतजार रहे कि जल्दी फोर्थ पीरियड आए, प्रियांजलि मैम का पीरियड आ जाए। ठीक, तो कहने का तात्पर्य क्या है कि उसके अंदर ये सारी चीज़ें, इतना आप उससे विनोद अर्थात प्यार प्रेम लगाओ, इस तरीके से अपनी चीज़ों को बना के रखिए, मेंटेन बना के रखिए कि उसको आपके पीरियड का इंतज़ार हो, ना कि अरे यार इनका पीरियड निकले यार, है ना, मतलब ये सब चीज़ें बच्चे के अंदर ना आ पाए। आपका नेचर कुछ ऐसा होना चाहिए।
बाल मनोविज्ञान का ज्ञान, यानी कि जब तक आपको बाल मनोविज्ञान का ज्ञान नहीं होगा ना, फिर आप बच्चे को समझ नहीं पाएँगे। बच्चे को समझना ही तो क्या है बाल मनोविज्ञान है। बच्चों को ऊपर से नीचे तक बिना बोले पढ़ लेना ही सिखाया जाता है आपको बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत। देखो वर्तमान शिक्षा कैसी है, बाल केंद्रित है, वह शिक्षक एक सहायक व पथ प्रदर्शक के रूप में होता है। अतः शिक्षक को बाल मनोविज्ञान का ज्ञान एक सफल अधिगम संचालन हेतु आवश्यक होता है। बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होने पर शिक्षक बालक के मानसिक स्तर, रुचि, अधिगम, वातावरण, आयु, अभिरुचि, अभिप्रेरणा इत्यादि तथ्यों को ध्यान में रखकर पढ़ाई हेतु वातावरण निर्माण शिक्षक कार्य को संपन्न करता है। अब देखो आशावादी दृष्टिकोण क्या है, जब जो स्वयं आशावादी हो वह दूसरों से भी आशा का संचार करता है। अतः आशावादी शिक्षक रचनात्मक कार्यों को आरंभ कर सकता है, वह बालकों में भी आशावादी रचनात्मक दृष्टिकोण का विकास कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, नवीन तकनीकी ज्ञान। देखिए देखिए कहने का तात्पर्य ये है कि नवीन तकनीकों का ज्ञान में मतलब ये है यहाँ पे कि आप जैसे शिक्षक हैं, ठीक है, पहले देखो कोरोना से पहले आपको लगता है कि ऑनलाइन एजुकेशन का इतना चलन था, यही होता था कि भाई ऑनलाइन एजुकेशन बहुत जब सीनियर हो जाते थे, आप मान लीजिए कि जैसे कि मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, आप बीटेक बीसीए कर रहे हैं या डिस्टेंस लर्निंग वाला कोई चक्कर है, तो भले ही ऑनलाइन क्लासेस सुनने को मिले ज़्यादा गूगल डुओ में, ये वो दुनिया की चीज़ें, ठीक है। लेकिन जब से ये आपका कोरोना आया तब से जो ये ऑनलाइन एजुकेशन है इसका इतना महत्व बढ़ गया कि जैसे अनअकैडमी हुआ, बाईजूस हुआ, आपका ये यूट्यूब हुआ, यहाँ से बच्चे अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखने में कुछ सहायता मिल ले सकें, ठीक। तो अब भाई ऑनलाइन एजुकेशन का चलन बढ़ा यदि, तो आपको स्मार्ट बोर्ड प्रेजेंटेशन जो टीचर होते हैं जो पढ़ा रहे हैं उनको, है ना, एल उसके बाद में एलसीडी प्रोजेक्टर, इंटरनेट इत्यादि इन सब चीज़ों का ज्ञान होगा तभी तो वो पढ़ पाएँगे, सॉरी पढ़ा पाएँगे। या बच्चे को जब तक नहीं नॉलेज होगा तो वो कैसे देखेंगे, कैसे आईडी बनाएँगे, कैसे चीज़ों को ज्वाइन करेंगे। हम्म और सबसे बड़ी बात है ऑनलाइन एजुकेशन में टीचर और बच्चे के बीच में जो इंटरेक्शन होता है ना, देखिए जब आप सामने पढ़ा रहे हो बच्चे को तब तो वो कितनी शैतानियाँ कर लेते हैं, और यदि जब आप ऑनलाइन पढ़ा रहे हो तो, तो आप सोच नहीं सकते कि वो वो शैतानियाँ वो बच्चे करते रहते हैं, है ना। लेकिन ये है कि अब अब अगर आपको दिन पर दिन लर्निंग के आप दौर में हैं तो आप आराम से ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ अग्रसर हो सकते हैं, ठीक। अब देखो संतुलित व्यक्तित्व क्या है। संतुलित व्यक्तित्व का अर्थ यहाँ पे ये है कि शिक्षक यदि अपने विश्व का गहन अध्ययन कर ले, है ना, तो बच्चों को समझाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। कहने का तात्पर्य ये है कि कुछ बच्चे आपसे ऐसे ऐसे क्वेश्चंस करेंगे कि आपको उनको क्या होगा, वहाँ पर संतुलन बनाना पड़ेगा। कभी-कभी बच्चे ऐसे क्वेश्चंस करते कि आपको मे बी इरिटेशन हो जाए, बहुत गुस्सा आए, है ना, कि मन करे कि बस या तो इसको क्लास में डिस्टर्बेंस कर रहा है, क्लास से गेट आउट कर दें, या इसको बैठा दें, या इससे बोले आप ये क्वेश्चन कल पूछिएगा। लेकिन वहाँ पे उस परिस्थिति में आपको कैसे अनुकूलन कर बनाना है अपना, ये होता है संतुलित व्यक्तित्व एक एक टीचर का।
फिर देखिए, टीचर का स्वभाव कैसा होना चाहिए? सहानुभूतिपूर्ण होना चाहिए। आपने एक क्वेश्चन पूछा बच्चों से, जैसे मान लो आप कोई चैप्टर पढ़ा रहे थे अपनी क्लास में, फिर आपने क्या किया, एक क्वेश्चन पूछा, तो जैसे ही आपने क्वेश्चन पूछा, एक बच, एक बच्चे है, मान लो एक नेहा है, उसने उसका सही आंसर बता दिया, राहुल ने मान लो गलत बता दिया, तो आपको राहुल से कहना होगा सिट डाउन, और नेहा से क्या बोलोगे, वेरी गुड बेटा सिट डाउन, जिससे कि ये पता चले, नेहा को एक अप्रिसिएशन मिले कि हाँ मैंने सही बताया था, तो मुझे क्या मिला, मैम से अप्रिसिएशन मिला। मतलब शिक्षक को अपने शिष्यों के प्रति प्रेम व सहानुभूति व्यवहार रखना चाहिए। ये नहीं कि वही बात एग्जाम्पल दिया था ना मैंने अभी कि पता चले आपका थर्ड पीरियड लगा है क्लास में, बच्चा पहले ही फर्स्ट पीरियड से उधर आ जा रहा है कि अरे यार अभी थर्ड पीरियड में मैम से पढ़ना पड़ेगा, और इंतजार किसका है उसको, फोर्थ पीरियड वाले टीचर का। क्यों? क्योंकि उसका नेचर मतलब जो बच्चे हैं उनको उस टीचर का नेचर बहुत पसंद है जिनका पीरियड नंबर फोर्थ है। वो चाहते हैं कि जल्दी बस आ जाए, वो यही चाहेंगे फोर्थ पीरियड वाले टीचर जो है सर वो बेल लगने से पहले ही पाँच मिनट क्लास में आ जाए, है ना। तो इस प्रकार के व्यवहार से वह छात्रों को का विश्वास व सहयोगी प्राप्त कर सकता है। कक्षा में स्थायी अनुशासन डंडे के बल पर नहीं बल्कि प्रेम, स्नेह व सहयोग के आधार पर स्थापित किया जा सकता है। ये नहीं कि आप सिर्फ डंड मतलब मार कूट के ही बच्चों को सही कर सकते। आपसे को एक बात बताएं, हमेशा जीवन में याद रखिएगा, एक आंख प्यार की और एक आंख मार की। क्या कहा मैंने? एक आंख प्यार की और एक आंख मार की जरूर बनाए रखिएगा बच्चों के बीच। कैसे कि जहां पर प्यार की जरूरत पड़े तो उनको आराम से प्यार करिए, आप आराम से बातें करिए, बच्चों को बातों बातों में मोटिवेशन दीजिए, बातों बातों में उनको वो परिस्थितियों से सामना करवाइए जो उनके जीवन में आएंगी तो उनको किस प्रकार से उनका सामना करना होगा, ठीक है। और एक आंख मार के अर्थात ये है कि जब आप टेस्ट लीजिए और अगर अच्छे बच्चे अच्छा स्कोर ना करें तो आपकी आंखों में ही इतना डर होना चाहिए, यानी बच्चे जैसे ही नंबर देखें उनको मार से उतना डर ना हो जितना उनको ये हो कि मैम को बहुत हर्ट हुआ होगा या सर को बहुत हर्ट हुआ होगा, उनकी हमसे इतनी उम्मीदें थी और मैं ये मार्क्स अच्छे गेन नहीं कर पाया या कर पाई हूँ, मुझे इस टॉपिक को फिर से पढ़ना होगा। बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए बोला जाता है कि एक आपकी मम्मा जैसे घर पे है, ठीक है, आप कहीं गए, मान लो नाश्ता करने चले आप, तो ये मम्मा आपको आँख दिखा देती है ना कि बस अब नहीं, अब उठा भी नहीं, मतलब ऐसी कहीं कहीं पे, ये तो मैंने एग्जाम्पल दे दिया, बहुत सी जगह पे ऐसी सिचुएशंस आती है ना कि जब मम्मा क्या करती हैं आपकी, आ, अभी भी आपकी मम्मा या अगर आप वाइफ हैं किसी की तो आपके हस्बैंड, जैसे मान लो मार्केट गए, मॉल गए, देखा एक आँख दिखा दी गई, वो ड्रेस नहीं लेनी है या वो साड़ी आपको नहीं लेनी है, तो आप उनकी आँख से ही, आँख के इशारों से ही समझ जाएंगे कि हाँ ये मना कर रहे हैं या इनका मन नहीं है कि ये नहीं दिलाएंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो वही मैं बता रही हूँ आपको, आपका नेचर एक शिक्षक होकर के कैसा होना चाहिए, सहानुभूतिपूर्वक होना चाहिए, जिससे बच्चे को इंतज़ार रहे आपके आने का, आपके आपसे पढ़ने का, ना कि इस बात का इंतज़ार हो कि जल्दी मैम जाएं, बात क्लास ख़त्म करें, कहाँ कहाँ ये वाला टॉपिक शुरू कर दिया, बता रही थी बहुत इंटरेस्टिंग है, कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है, पता नहीं क्लास भी इतनी देर तक क्यों पढ़ा रही है, क्यों ऐसी फीलिंग आ रही है बताओ।
अगर ऐसी फीलिंग आ रही तो क्लास एंड कर दें, बोलो। अगर अच्छा लग रहा है so it's well and good session को लाइक कर दो। आज जरा लिख के बताओ कैसी लग रही है क्लास आज की, अच्छी लग रही है कि नहीं? आप अपना भविष्य देख पा रहे हैं कि नहीं अपने आप को? अभी मैं कुछ देर पहले कभी कभी आपको क्लास में कुछ फ्लैशबैक में ले जाती थी ना, जब स्कूल के एग्जाम्पल देती थी, आज मैं आपको आपका फ्यूचर दिखा रही हूँ। तो अब आपको फ्लैशबैक में नहीं जाना है, आपको अपने फ्यूचर की कुछ इमेजेस देखनी है कि हाँ हम यहाँ होंगे, ऐसा होगा, चीज़ें ये होंगी, ठीक। अब देखो, एक कुशल वक्ता होना चाहिए। अध्यापक के कुशल वक्ता होने से वह अपने विचार छात्रों तक प्रभावशाली ढंग से पहुंचा सकता है। भाषण कला द्वारा वह अपने छात्र का ध्यान भली प्रकार विषय वस्तु पर केंद्रित कर सकता है। कहने का तात्पर्य ये है कि आप जब बोलें तो क्या हो, जैसे बोलते नहीं कि वो जब बोलते हैं या वो जब बोलती हैं तो उनके जैसे वाणी से फूल झड़ रहे हो। एक तो बोलते नहीं, जब बोलोगे तो मुंह बोलते ना, जब बोलोगे मुंह खोलोगे तो उल्टा ही बोलोगे, तो वो नहीं होना चाहिए कि पता चले बोलते बोलते बोलें तो इतना बेकार बोलें कि सामने वाले को हर्ट हो गया ना, ऐसा नेचर नहीं होना चाहिए। आप एक कुशल वक्ता बने, आपके जो शब्द हों वो कैसे हो, प्रभावपूर्ण हो, जिनसे बच्चों तक जब बात पहुंचे तो वो प्रभावशाली तरीके से पहुंचे, ठीक। अब देखिए, अभिप्रेरित करने की क्षमता होनी चाहिए। कहने का तात्पर्य ये है, यदि मान लो कोई स्टूडेंट है, पता है मेरे टीचर्स तो ऐसे थे, मान लो जैसे हम गए तो मेरे क्लास में फर्स्ट फर्स्ट पीरियड जो होता था वो एक हिंदी की मैम थी, सविता मैम, उनका होता था, है ना। तो हम गए, जैसे मान लो बहुत दुखी दुखी होकर गए घर से, भाई जानते ही हैं आप स्टूडेंट लाइफ में कितनी सारी ब्लंडर्स होते रहते हैं, भाई किशोरावस्था में हम भी थे तब। तो क्या हुआ कि बड़े दुखी दुखी तरीके से पहुँचे क्लास में। अब पता है मैम चैप्टर पढ़ा रही नहीं, वो बीच में बोली क्या हुआ प्रियांजलि बेटा, आप इतना परेशान क्यों हो बताओ। तो हमने कहा no ma'am it's okay, everything is fine. तो बोली नहीं नहीं बेटा बोलो। हमने कहा कि नो मैम। बोली अच्छा ठीक है कोई बात नहीं। अब समझिए आप, वो हमारे फेस के एक्सप्रेशन से जान गई कि मुझे कोई ना कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। खैर वो हमारी बहुत करीबी भी नहीं, मतलब उनके हम बड़े प्रिय बाल, क्या कहते हैं, प्रिय बच्चों में आते थे। तो फिर जैसे ही पीरियड एंड हुआ तो टीचर सेकंड पीरियड में प्रवेश नहीं कर पाए और जो हमारी मैम थी उन्होंने हमें बाहर बुलाया और हमसे पूछा बताओ बेटा क्या दिक्कत है। मैंने उनको अपने कुछ बहुत नॉर्मल तरीके से हम अपनी बातें शेयर कर लेते थे उनसे, तो हमने उनको अपनी प्रॉब्लम बता दी। उन्होंने उन, उन्होंने मुझे इतना मोटिवेट किया, इतना मोटिव, खैर अभी भी वो हमारे संपर्क है, मतलब मेरी उनसे आए दिन बात हो जाती है ना, तो बहुत मोटिवेट किया उन्होंने हमको। वो इसलिए किया क्योंकि वो खैर अभी तो मतलब मम-, मेरी मम्मा के एज से ऊपर की एज है समझ लो आप, है ना। तो कहने का तात्पर्य ये है कि उनको, उनके अंदर क्या है, वो एक शिक्षिका हैं, लेकिन उनके अंदर बच्चों को मोटिवेट करने की क्षमता इतनी अल्टीमेट थी, वो पावर इतनी अल्टीमेट थी कि मेरा जो मेरे अंदर की फ्रस्ट्रेशन, टेंशन, ये जैसी चीज़ें थी ना, वो सब फर्स्ट पीरियड के एंड में एंड हो गई है ना मैम से बात करने के बाद में। फिर पूरा टाइम हम बढ़िया से आराम से रहें। तो कहने का तात्पर्य ऐसे ही आपको भी शिक्षक बनना है। कैसे?
कि शिक्षक में छात्रों को अभिप्रेरणा स्तर को जागृत करने की योग्यता भी होनी चाहिए। वह समय व आवश्यकता अनुसार छात्रों को विभिन्न विधियों यथा मतलब कैसा ऐसा होता है, जैसे मान लो किसी बच्चे ने कुछ बढ़िया किया, जैसे उसने नोट्स, आप जब नोट्स बनवाइए बच्चों से, तो जैसे मान लो किसी बच्चे ने नोट्स में बढ़िया हाईलाइटर यूज़ किया है, बढ़िया ब्लैक स्केच से अंडरलाइन की है, चीज़ों को सेमी कॉमा और कॉमा के अंदर यूज़ किया है, उसने बुक्स के अलावा गूगल की भी हेल्प लेकर के नोट्स बनाए, मैंने तो अपने नोट्स ऐसे बनाए थे ना, तो तब आप उसको बहुत अप्रिशिएट करिए। बहुत का मतलब ये है कि जब सब बच्चों की कॉपी चेक हो रही हो तो जो जिन्होंने नोट्स सिर्फ फॉर्मेलिटी के रूप में बनाया ना, कॉपी बस चेक हो जाए, प्रिंसिपल रूम में ना खड़े कर दिए ना, अगर कॉल ना चली जाए, जो फॉर्मेलिटी के तरीके से बनाए, तो उनको बताइए कि देखिए ये होते हैं एक्चुअल नोट्स, इन्हें कहते हैं नोट्स। मेरे नोट्स एक टाइम पे ऐसे होते थे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के कि मैथ्स के तो बुक में मैंने चार्ट टाइप का लगा रखा था एक पूरा पूरा, उसमें सारे फॉर्मूले ही फॉर्मूले लिख दिए थे, है ना। तो जब हमारा अपना नाइन्थ या टेंथ कंप्लीट हुआ तो जो हमारे फिजिक्स के सर और केमिस्ट्री के सर थे उन्होंने बोला बेटा प्रियांजलि आप अपनी कॉपी दे दो, तो मैं अपनी कॉपी दे देती थी, मतलब ऐसी चीज़ें होती थी। अब आप समझ लो कि नोट्स कैसे होते होंगे, है ना। तो कहने का तात्पर्य ये है कि जब भी बच्चा कोई काम करे तो उसकी प्रशंसा जरूर कीजिए, और अगर वो कुछ बहुत अल्टीमेट कर रहा है तो इनाम भी रखिए, इनाम भी दीजिए। जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड आने वाले बच्चों को चॉकलेट्स दे करके टेस्ट में आप कर सकते हैं। जैसे मेरे टाइम हम अपने ही एग्जाम्पल लिए जा रहे हैं, अब क्या करें, हम अपने से आपको जोड़ के पढ़ा ही पाएंगे। देखो एक टाइम था कि जब मैथ्स का टेस्ट हुआ तो वो फाइनल जो पेपर होते हैं उनसे पहले एक टेस्ट लिया सर ने और बोला फिफ्टी मार्क्स का होगा टेस्ट, ठीक है, और जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएगा उसको मैं कुछ ना कुछ गिफ्ट करूंगा। तो पता है फर्स्ट वाले बच्चे को भी डायरी दी थी सर ने, सेकंड वाले, और ये नहीं कि वो स्कूल के मैनेजर दे रहे हो ना, ना वो अपने एंड से उन्होंने किया। सेकंड वाले बच्चे को, फर्स्ट वाले बच्चे को डायरी और चॉकलेट दी थी, सेकंड वाले बच्चे को डायरी दी थी सिर्फ, और थर्ड वाले बच्चे जो आए थे उसको सिर्फ उनको क्या दिया था, चॉकलेट दिया था। सो मैं, मेरी पोजीशन उस समय सेकंड थी, मुझे सिर्फ डायरी मिली थी, है ना। और फिर देखो राष्ट्र निर्माता होता है एक शिक्षक, यानी एक विद्वान के अनुसार आप मुझे थोड़े से उत्तम श्रेणी के शिक्षक दीजिए, मैं आपको एक अच्छा शक्तिशाली व सुदृढ़ राष्ट्र दूंगा। बात समझ रहे हैं आप? मैंने अभी आपको ये बात कैसे बताई थी कि इस राष्ट्र का भविष्य क्या होते हैं, बच्चे होते हैं। तो बच्चे और इन इनडायरेक्टली में भविष्य कौन है, तो हम लोग, आप लोग हैं। क्यों? क्योंकि अब भावी शिक्षक ही तो है, भावी शिक्षक तो कह सकते हैं। मैं तो आपको सर और मैम अभी से ही बोलती हूँ इसीलिए, है ना। सो मेरे प्यारे सर और मैम, आइए जानते हैं कि आप कल्पनाशीलता से क्या तात्पर्य है। जो शिक्षक जितना कल्पनाशील होगा वह अपने कार्य में उतना ही सफल व प्रगतिशील होगा। कैसे? कल्पनाशील शिक्षा शिक्षक बालक में कल्पना करने की शक्ति का विकास कर अन्वेषक वैज्ञानिक बनने की राह बालक के लिए खोल सकता है। एक कल्पनाशील शिक्षक अपने अध्यापन कार्य में उद्देश्यों की पूर्ति की मांग पहले ही देखने में सफल होते हैं। वो इस तरह का शिक्षक भावी जीवन का नियामक होता है। फिर देखो जरा निष्पक्षता, निष्पक्षता होनी चाहिए। मैंने आपको पहले ही बताया, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो बच्चा बहुत टैलेंटेड है बस उसी ने नोट्स बना लिया, आपने कॉपी चेक कर दिया, गुड, उसका वर्क कंप्लीट है, उसका चैप्टर मैथ्स में कंप्लीट हो गया, आप आगे नेक्स्ट यूनिट बढ़ गए। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। कम से कम जब सिक्सटी परसेंट सिलेबस, मतलब सिक्सटी परसेंट बच्चे आपके मैथ्स की वो यूनिट कंप्लीट कर लें तब आप आगे बढ़िए। कहने का तात्पर्य ये है, आप किसी एक बच्चे को लेकर के आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो आपका स्वरूप कैसा होना चाहिए? निष्पक्ष होना चाहिए। समय पाबंद, समय का बहुत विशेष ध्यान रखना चाहिए। शिक्षक अध्यापन कार्य करते हुए अपने समय पर आवश्यक रूप से नियंत्रण रखें। समय पर नियंत्रण न होने की स्थिति में शिक्षक समय के भीतर अपना पाठ समाप्त नहीं कर पाते। ऐसा होने पर बहुत ही दुखद व छात्रों के लिए अहितकर है। कैसे? मैंने आपको बताया ना कि पहले से यह पूर्व योजना बना करके रखिए कि ये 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 करेंगे और एग्जाम के एक महीने पहले हम लोग कोर्स कंप्लीट कर लेंगे और फिर टेस्ट लेके आपका वो जितना पोर्शन पेपर में आना है वो कंप्लीट करा देंगे, रिवाइज करवा देंगे। तो ऐसी चीज़ें होनी चाहिए। अब मान लो आप एक महीने का गैप लेकर के चल रहे हो, क्यों? अगर आपको दस दिन की छुट्टी लेनी पड़े, खुदा ना खास्ता कोई कहीं जाना पड़ जाए या आपको कोई बीमारी लग जाए या कुछ भी फीवर आ जाए या कहीं पे भी कुछ भी ट्रेजेडी हो जाए, तो कम से कम इतना गैप लेकर के चलिए कि आप उनका कोर्स टाइमली कंप्लीट करा दीजिए। अगर पूरा रिवीजन नहीं तो कम से कम आधा रिवीजन तो करवा ही दीजिए, ठीक। ये सब चीज़ें, ये अट्ठारह के अट्ठारह क्वालिटीज़ आपको अंदर अपने अंदर डेवलप करनी है। आपको हर एक क्वालिटी से अपने अंदर एक खुद से सेल्फ एक क्वेश्चन करना है कि क्या ये क्वालिटी मेरे में है। अगर आपको आंसर मिल रहा है yes, so it's well and good. अगर आपको आंसर मिल रहा है ना, तो आज और अभी से ही शुरू हो जाइए, अपने नेचर को इस तरीके से बनाइए। मैंने पहले ही कहा है कि आपके घर वाले यही सोचे कि बिटिया हमारा बेटा तो एकदम शिक्षक है, ठीक, उनको लगे कि हाँ ये अरे कुल मिला के आप अपने अंदर अब आप ये फीलिंग्स ले आइए कि हमारा जन्म ही शिक्षक बनने के लिए शिक्षिका बनने के लिए हुआ है, ठीक। अब इससे ज़्यादा तो क्या ही मोटिवेट करें हम आपको। अब देखो, सार्वभौमिक एवं समावेशी शिक्षा में शिक्षक की भूमिका क्या होती है, यानी role of teacher in universal and inclusive education, कि सार्वभौमिक एवं समावेशी शिक्षा में शिक्षक कई भूमिकाओं का निर्वहन करता है। मतलब एक भूमिका नहीं होती टीचर की, बहुत सी भूमिकाएं होती हैं। एक शिक्षक की शिक्षण एवं अधिगम में महत्वपूर्ण भूमिकाएं निम्नलिखित हैं। पहला, ज्ञान का हस्तांतरण, यानी आप नॉलेज को ट्रांसफर कर रहे हैं। एक सुविधा प्रदाता के रूप में शिक्षक की भूमिका होती है, यानी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो आप टीचर का रोल क्या होता है, उसको उन सब चीज़ों से रिलेटेड फैसिलिटी देना। फिर देखो, शिक्षक एक सह अधिगम करता है, यानी को लर्नर होता है एक टीचर, और एक मध्यस्थ की भूमिका भी निभाता है, यानी एक नेगोशिएटर के रूप में भी कार्य करता है। एक अन्य भूमिका भी निभाता है। अन्य में तो सब कुछ आ गया ना, आप एक मोटिवेटर भी हैं। आप कभी-कभी टीचर्स इतने प्यारे होते हैं कि मतलब बस ऐसा लगता है कि अगर वो नहीं आए तो बहुत अच्छा नहीं लगता है हमें। मेरे टाइम पे भी मेरे अंदर भी ये सब चीज़ें थी। अब बताओ आप लोगों के साथ भी ये सब था कि नहीं? आपके भी कोई फेवरेट टीचर रहे होंगे या रही होंगी ना, आपको बहुत बुरा लगता होगा ना जब उनको लग पता चलता होगा कि अब ये सर या मैम स्कूल छोड़ने जा रहे हैं। मेरे टाइम में तो पता है हम लोग रोने लगते थे। जब भी कोई जो हम लोगों के टीचर जब स्कूल छोड़ते थे पता चल जाता कि, कि था कि फलाने सर या मैम टीचर छोड़ रहे हैं स्कूल, तो बहुत बुरा लगता था, इवन बहुत रोते थे हम लोग, है ना। तो आपके साथ भी शायद हुआ, अगर ऐसा हुआ तो लिख के बताओ ज़रा हुआ है कि नहीं। अब ज़रा देखते हैं ज्ञान हस्तांतरण, ट्रांसफर ऑफ नॉलेज, कि कक्षीय वातावरण में शिक्षक का प्रमुख स्थान होता है। ज्ञान के प्रवाह के रूप में वह प्रमुख बिंदु होता है। कौन प्रमुख बिंदु होता है? तो शिक्षक प्रमुख बिंदु होता है, जिसके माध्यम से छात्र क्या करते हैं, ज्ञान का अर्जन करते हैं। ज्ञान के हस्तांतरण के रूप में वह निम्नलिखित भूमिका निभाता है। ज्ञान का हस्तांतरण यहाँ से तात्पर्य ये कि आप बुक, बुक में तो सब कुछ लिखा है, अगर, अगर बुक से ही बच्चे सब कुछ सीख जाते हैं तो आप हमारी कक्षा में ना बैठे होते, आप भी बुक खरीद लेते, आराम से पढ़ लेते, है ना। आप यहाँ हमसे पढ़ना रहे होते यूट्यूब पे, क्यों आप अपना यहाँ पे आधे घंटे अपना आराम से इतने समय में कुछ और कर लेते हैं, है ना। क्यों आप क्लास में आते हैं, बुक्स ले लेते हैं आराम से, चार पाँच सौ छः सौ जितने की मिलती है आराम से पढ़ाई किया करते हैं अपने आप से। लेकिन नहीं, आपको लगा कि नहीं यहाँ क्लास में चलो शायद कुछ ज़्यादा सीखने को मिल जाए, कुछ बढ़िया एग्जाम्पल मिल जाए, हम हम उस कंटिन्यूटी से ना पढ़ पाएँ जितनी कंटिन्यूटी से मैम डेली क्लास दे रही हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो ज्ञान का हस्तांतरण कहने का तात्पर्य ये है कि जो शिक्षक होता है वो कैसे होता है, मुख्य बिंदु होता है। ज्ञान के हस्तांतरण में शिक्षक केंद्र बिंदु होता है और समस्त ज्ञान के प्रवाह की प्रक्रिया शिक्षक से प्रारंभ होकर छात्र तक पहुंचती है। शिक्षक का आदर्श व्यक्तित्व ही छात्रों को शिक्षा प्रदान करता है, जिसके प्रभाव से शिक्षक द्वारा प्रदत्त ज्ञान का छात्र ग्रहण करते हैं। फिर देखो, शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया में क्रियाशील रहकर छात्रों को अधिगम हेतु क्रियाशील बनाता है तथा उनमें उत्साह उत्पन्न कर ज्ञान के अर्जन में सहायता करता है। ये सब एक शिक्षक के कार्य बताए जा रहे हैं कि भाई बुक के नॉलेज को एक टीचर के माध्यम से ही तो बच्चों तक प्रेषित किया जाता है, है ना। अगर बच्चा डायरेक्टली पढ़ लेता तो फिर टीचर्स की नीड ही नहीं थी कहीं पे। अब देखो, शिक्षक वह व्यक्ति होता है, कौन सा होता है, समझ लो बात आज अच्छे से प्रॉपर, कि जिसमें ज्ञान प्रदान करने की क्षमता नहीं तो यानी कि आप ज्ञान दूसरों को दे रहे हो, वह बालकों को शिक्षण संबंधी समस्त अवधारणाओं का ज्ञान प्रदान कर उनका सर्वांगीण विकास करता है। एक शिक्षक विषय वस्तु का ज्ञान ही नहीं कराता है, अपितु वह विषय से संबंधित जीवन के विविध अनुभवों का ज्ञान प्रदान करता है। जैसे बहुत से बच्चे होते हैं ना, बहुत कंफ्यूज रहते हैं, बायो लें कि मैथ्स लें कि आर्ट्स लें कि कॉमर्स लें कि क्या करें, उनको कुछ समझ नहीं आता। तो यहाँ पे भी उनका मार्गदर्शन कौन करता है, उनके शिक्षक ही करते हैं। कैसे करते हैं वो बता देंगे, बेटा मैथ्स लोगे तो आप इंडियन स्ट्रीम्स में जा सकते हो, ये ये जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, है ना। बायो में जाओगे तो बेटा डॉक्टर के लाइन में जा सकते हो, आर्ट्स में जाओगे तो बेटा ये कर सकते हो, कॉमर्स में। तो मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि जो टीचर्स होते हैं उनके अंदर विविध अनुभवों होते हैं ना, इन्हीं अनुभवों के तहत वो बच्चों तक ज्ञान प्रेषित कर पाते हैं। अब देखो, शिक्षक शिक्षण के द्वारा विभिन्न संस्कृतियों, मूल्यों, आदर्शों तथा नैतिक संबंधित ज्ञान को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित करते हैं। वह कक्षा में जाने से पूर्व विद्यार्थियों को क्या ज्ञान देना है ये सोच के जाते हैं। ये नहीं कि आप पहले, अब पता चले क्लास में एंटर किए तब सोच रहे हैं कि आज क्या पढ़ाना है, नहीं, शिक्षक को इस तरीके से होना चाहिए कि उसको पहले ही पता होना चाहिए बिना किताब खोले कि आज हमें फोटोसिंथेसिस पढ़ाना है या आज हमको क्या पढ़ाना है, आज हमको जो है कार्बन डाइऑक्साइड का चैप्टर पढ़ाना है। ये सब चीज़ें आपको पहले ही क्लियर होनी चाहिए। उसके विषय में नियोजन करता है तथा चिंतन मनन एवं कर सरल एवं समुचित ज्ञान का हस्तांतरण करता है। ये नहीं कि जो बुक में लिखा है बस वही पढ़ाते चले जा रहे हो, कम से कम उसको विधि को बच्चों को रियलिटी में दिखा सको आप। रियलिटी का मतलब ये नहीं है कि करके ही दिखाओ, बट आप जो बच्चा ये जो दैनिक जीवन जी रहा है ना, इससे क्या हो, संबंधित हो चीज़ें। एक शिक्षक का यह उद्देश्य होता है कि संबंधित विषय वस्तु को समस्त ज्ञान को अपने विद्यार्थियों में हस्तांतरित कर एक सुयोग्य एवं सफल नागरिक का निर्माण करना होता है। देश एवं समाज से संबंधित ज्ञान का हस्तांतरण कर वह छात्रों की अज्ञानता एवं अल्पज्ञता को दूर करता है। शिक्षक द्वारा दिए गए ज्ञान का प्रयोग कर छात्र अपने अंदर ज्ञान का अंतरण कर अपने जीवन को प्रकाशवान करता है। शिक्षक स्वयं एक आदर्श के रूप में उनके समक्ष रहता है तथा छात्र उनका अनुकरण कर अपने ज्ञान में वृद्धि करते हैं। बात समझ में आ रही होगी होप सो। अब देखो, अब इस प्रकार शिक्षक एक आदर्श नागरिक को बनाने तथा अपने छात्रों के अंदर ज्ञान की दीप्ति जलाने हेतु समस्त ज्ञान का हस्तांतरण करता है। अतः ज्ञान के हस्तांतरण में शिक्षक को निम्न भूमिकाओं का निर्वहन करना पड़ता है। अब क्या भूमिकाएँ होती हैं एक शिक्षक की, आइए जानते हैं कि आदर्श शिक्षक की भूमिका में, यानी कि जो टीचर है वो आइडियल टीचर कैसे है, उसका रोल कैसे है आइडियल टीचर के रूप में। अब देखो, ये डिपेंड करता है कि जो टीचर है वो कैसे बोल रहे हैं, कैसे बातचीत कर रहा है बच्चों से, बच्चों के कैसे बिहेव कर रहा है, बच-, है ना, इवन उनके कपड़े पहनने के तरीके पे भी जो है क्या है असर पड़ता है। कहने का तात्पर्य ये है कि हर एक शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों के लिए एवं समाज के लिए एक आदर्श होना पड़ता है। अतः उसको आदर्श, उसको शिक्षक की भांति ही दिखना चाहिए एवं शिक्षक की तरह व्यवहार करना चाहिए, तभी वह अपनी कक्षा में एक उचित आकार देने में समर्थ होता है। अच्छा एक बात बताओ, क्या आपने कभी स्कूल में जो मैम आती है उनको जीन्स टॉप पहन के आते देखा है? नहीं ना। या तो वो साड़ी में आएँगी या तो वो सूट में आएँगी, कुर्ती लेगिंग्स में आ सकती हैं, लेकिन जीन्स में नहीं। बालक पर शिक्षक की बहुत सारी बातों का प्रभाव पड़ता है, जैसे शिक्षक कैसे कपड़े पहनता है, कैसे बातचीत करता है आदि। अतः शिक्षकों को बालकों के समक्ष आदर्श व्यवहार प्रदर्शन करना चाहिए, साथ ही उसे अपने शिक्षार्थियों एवं व्यवहार एवं उनकी सामाजिक तथा सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों से भी परिचित करवाना चाहिए। अब देखो, दार्शनिक की भूमिका यानी रोल एज अ फिलोसोफर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो टीचर होते हैं उनके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि उन्हें उस विषय वस्तु का पूर्ण ज्ञान हो, उसको अपने पाठ्य विषय पर पूर्ण स्वामित्व होना चाहिए एवं अपने विश्व से संबंधित नवीनतम विकास के लिए भी जानकारी होनी चाहिए। साथ ही साथ उसे अपने विषय में भी रुचि होनी चाहिए। अनुसंधानों से यह ज्ञात हुआ है कि शिक्षण प्रभावशाली के लिए शिक्षक का अपने विषय पर पूर्ण स्वामित्व एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटक है।
जैसे फिजिक्स का टीचर है तो पता चले बायो के टीचर को आप फिजिक्स का सब्जेक्ट तो पढ़ा दोगे तो क्या वो पढ़ा पाएँगे? नहीं पढ़ा पाएँगे ना भाई बहुत अल्टीमेट तरीके से। लेकिन जब फिजिक्स का टीचर एक फिजिक्स का सब्जेक्ट पढ़ाएगा तो बहुत अच्छे से पढ़ा लेगा। तो कहने का तात्पर्य ये है कि टीचर का रोल एज अ फिलोसोफर भी होता है, एज अ गाइड भी होता है, एज अ रिसर्चर भी होता है, और उसके बाद में एज अ मैनेजर भी होता है, एज अ लीडर भी होता है। तो ये चारों बातें हैं कि सबसे पहली बात एक रिसर्चर के रूप में भी होता है। शिक्षक में क्रियात्मक अनुसंधान का ज्ञान एवं कौशल होना चाहिए। क्रियात्मक अनुसंधान योजना के द्वारा कक्षा प्रबंधन की समस्याओं का समाधान किया जा सकता है। फिर देखो उसके बाद में प्रबंधक की भूमिका कैसे होनी चाहिए। शिक्षक के कार्य में कुछ मुख्य जो है कार्य होने चाहिए जो चीज़ों को क्या करें, मैनेज करें, जैसे नियोजन, पर्यवेक्षण, संरक्षण, निर्देशन, संयोजन, मूल्यांकन एवं शिक्षा प्रक्रिया का नियंत्रण आदि। अंतः प्रबंधक के रूप में शिक्षक को बहुत से दायित्वों का निर्वाह करना पड़ता है। अब नेतृत्वकर्ता की भूमिका की यदि बात की जाए, रोल एज अ लीडर की बात की जाए, तो एक प्रबंधक को नेतृत्व का गुण होना चाहिए। एक शिक्षक अपनी कक्षा में नेता के रूप में कार्य करता है। नेतृत्व प्रदान करना शिक्षक का शिक्षा में सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। ठीक, अब देखो वर्तमान समय में शिक्षक को बहुत से दायित्वों को पूरा करना होता है, क्योंकि आज समाज बहुत जटिल हो गया। अध्यापक को कक्षा को आकार देने में उपर्युक्त के अलावा भी बहुत सी भूमिकाएँ करनी पड़ती हैं, जैसे शिल्पकार की, नवाचारकर्ता की, कलाकार की, मित्र की, प्रशिक्षक की आदि। विचारशीलता, ईमानदारी एवं शिक्षक में संबद्धता अध्यापक के ये तीन महत्वपूर्ण गुण हैं जो प्रत्येक शिक्षक को या जो प्रत्येक शिक्षक के शिक्षक को आकार प्रदान करते हैं तथा उन्हीं गुणों के कारण शिक्षक अपने छात्रों के समक्ष आदर्श प्रतिमान प्रस्तुत करते हैं। ठीक, रुचिपूर्ण तरीके से शिक्षक करा के कक्षा प्रबंधन में प्रगति करता है। सो देखिए ये थी आज की आपकी कक्षा। मैं चाहती हूँ कि टॉपिक थोड़ा अल्टीमेट तरीके से कंप्लीट हो, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है चीज़ों को समझने में, है ना। अब ये जो टॉपिक आपका एक सुविधा प्रदाता के रूप में शिक्षक, ये और ये सारे टॉपिक अभी इसमें दो तीन इसी में मर्ज हैं इसी पीडीएफ में। सो ये मैं आपको ना कल पढ़ा दूंगी, ठीक। और बाकी ये इस वाली क्लास की जो पीडीएफ है वो कल मिलेगी। देखो कल आपको आठ बजे ये पीडीएफ मिल जाएगी। आज आप इस पीडीएफ की डिमांड नहीं करेंगे क्योंकि एक ही पीडीएफ में कल की क्लास के भी इसी में ज्वाइंट है, तो इस वजह से, है ना। बाकी और कोई कारण नहीं होता है कि मैं आपको लेट पीडीएफ क्यों दूं, ठीक। तो आप ये अपना मैनेज कर लीजिएगा। बाकी आपको बता दें कि क्लास अगर अच्छी लग रही हो, ये टॉपिक पढ़ने में बड़े, बड़ा इंटरेस्ट आ रहा हो, अच्छा लग रहा हो कि आप भी टीचर हैं और टीचर के आदर्श गुण जैसी चीज़ों को आप सीख पा रहे हैं, तो क्लास को लाइक करना ज़रूर ज़रूर कर दीजिएगा। कुछ बच्चे मैं देखते थे रेगुलर कमेंट्स करते थे, लेकिन अब कुछ बच्चों को लगता है अरे ठीक है मैम समझ जाएंगे हमारा कमेंट, हमारे समझने से काम नहीं चलेगा बच्चों। क्या होता है जो नया बच्चा आता है वो कमेंट्स के माध्यम से ही आता है। आप भी कभी किसी को देखने जाते होंगे तो कमेंट सेक्शन जरूर देखते होंगे वहाँ पे वीडियो का, है ना। तो बस अपनी तरह सबको समझो और जब अब नए बच्चे आए कक्षा में तो वो कमेंट्स को भी देखें तो उनके प्रति एक पॉजिटिविटी जाए आपकी कक्षा के प्रति तो वो भी आगे से क्लास ज्वाइन करना शुरू कर दें। ठीक है तो ये थी एक छोटी सी बात। बाकी आपका जैसा मन, आपको अच्छा लगे तो शेयर कर दो, कमेंट कर दो, लाइक कर दो, और ऑल ओवर जो भी चीज़ें होती हैं वो सब कर दो, है ना। बाकी और बताइए, सब बढ़िया है? सब तो बढ़िया हो गई। जब रोज पढ़ रहे हो और क्या चाहिए भाई जीवन में, इससे अल्टीमेट चीज़ तो हो ही नहीं सकती है है ना। पहले के जीवन में पढ़ने के लिए लोगों को बहुत तपस्या करनी पड़ती थी, बहुत कठिन परिश्रम करने पड़ते थे। आज तो आपको सिर्फ एक रिचार्ज करवाना है बस, और कुछ नहीं करना है ना। सो चलो फिर चलते हैं, हम आपसे विदा लेने का समय हो गया है। बाकी अपने फैमिली मेम्बर्स से सबसे मेरे लिए आशीर्वाद ले लीजिएगा कि मैम ने कहा है कि प्रणाम बोला है, बोल दीजिएगा मेरी तरफ से सबको प्रणाम। बाकी हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। बोलिए अब मेरी वाली लाइन जो मैं बुलवाती हूँ रोज आपसे कि हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up in next class. Okay, सबका ध्यान रखिएगा, अपना भी ध्यान रखिएगा।